तुलसी के बारे में जाने कि तुलसी वृक्ष उत्पत्ति कैसे हुई है। जालंधर की पत्नी वृंदा थी और वृंदा अति पतिव्रता धर्म को मानने वाली थी, जिसके कारण सभी देवता लोग त्रस्त हो चुके थे और सबका सिंहासन डोल डोलने लगा, सब परेशान होने लगे। तब भगवान विष्णु ने जालंधर का रूप धारण कर उनकी सतीत्व को भंग करने के लिए गए थे और जिसके कारण वृंदा पहचान जाती है और उसके भगवान विष्णु को श्रापित दे देते हैं कि हे भगवान, आपने हमारे सतीत्व को भंग करने के लिए आए, इसलिए आप जाए पत्थर हो जाए। जैसे हम लोग शालिग्राम भगवान को जानते हैं, वो भगवान विष्णु पत्थर हो गए। और फिर भगवान विष्णु ने श्रापित कर दिए वृंदा को कि जाओ तुम वृक्ष हो जाओ, वही तुलसी का वृक्ष बन गई। फिर वृंदा वही तुलसी वृक्ष भी श्रापित करते हैं भगवान विष्णु को कि जाएं, जब तक हमारी पत्ता आपके मस्तक पर नहीं चढ़ाया जाएगा तब तक आप अपूज्य माने जाएंगे। इसलिए देखते हैं कभी भी हम लोग विष्णु भगवान की पूजा करते हैं तो उसमें तुलसी पत्र चढ़ाना परम आवश्यक हो जाता है। इतना नहीं कि तुलसी वृक्ष में जल देने के बाद जितनी जो नकारात्मक जो ऊर्जा होती है सब दूर होते हैं। फिर धन धान्य ऐश्वर्य की फल की प्राप्ति होती है और रोग से मुक्ति मिलती है। अगर किसी के घर में अगर कर्ज से वह ज़्यादा परेशान है तो तुलसी का जड़ उसको लाल कपड़े में बांध के अपने घर में रखें, पूजा घर में रखें, पूजा करें, तुलसी की वृक्ष का पूजा करें, जल दें। जल दान करने से सब प्रकार की जितनी प्रकार की समस्याएं होती है सब दूर हो जाती हैं। किसी के घर में बीमारियां हैं वो भी दूर होता है। किसी के घर में अगर आमदनी पैसा रुक गया है वो, वो रुकावट का जो होता है पैसा आना चालू हो जाता है। अनेक प्रकार की समस्याएं तुलसी वृक्ष के पूजन करने से प्राप्त होती है। इसलिए तुलसी वृक्ष को अवश्य लोग पूजा करना चाहिए। हम लोगों को वास्तु शास्त्र में भी बताया गया कि अगर सोना का भी वृक्ष अगर है तो घर में नहीं रखना चाहिए, लेकिन तुलसी का वृक्ष एक ऐसा वृक्ष है जिसको रखने के बाद सब प्रकार की फल की प्राप्ति होती है। इसलिए तुलसी का वृक्ष अपने आंगन में भी लगाना चाहिए। इसमें मात्र दर्शन करने से और इसके पास जो भी रहने से सब प्रकार की शुद्धियां होती है और सब प्रकार के आनंदमय जीवन व्यतीत होता है। इसलिए तुलसी हम लोग इस सनातन धर्म में इसको अति उत्तम माना गया है।
कहा जाता है कि तुलसी की माला अगर घर में बना दें तो नकारात्मक शक्ति।
बिल्कुल सही बात है। तुलसी का जो जड़ है उसका अगर माला बना के लोग माला से जप करें, माला को धारण करें, अपने घर में पूजा घर में रखने के लिए जितने प्रकार नकारात्मक ऊर्जा होती है सब दूर होते हैं और सब प्रकार की समस्याओं से मुक्ति मिलती है। सत्य बात है।
और ये भी कहा जाता है कि तुलसी के कारण ग्रह दशा भी ठीक हो जाती है अगर तुलसी की जड़ का ताबीज पहना जाए।
हाँ, हाँ, अगर अगर उत्साह हो कि तुलसी का जड़ किसी के ताबीज में डाल के पहनने के बाद नवों ग्रहों की अगर कोई समस्याएं चल रही है, सब ग्रह का अनुकूल हो जाता है और इससे लोगों को राहत मिलता है। इसलिए पढ़ना चाहिए।